मुनावर फारुखी ने अभिशेक कुमार को गले लगा लिया है हाला कि गले क्यूं लगाया है इसके बारे में तो नहीं पता पर थोड़ी सिचिवेशन देखके इसके उपर गॉसिप जरूर कर सकते हैं तो चल्दी चल्दी मुझे इंस्ट्रग्राम पर फालो कर लीजिए तो यहां पर लेविंग एरिया में महले में समर्थ, समर्थ के पापा, मनारा, अभिशेक और मुनावर, विक्की, अंकिता सब लोग यहीं पर बैठे थे जहां पर समर्थ के बारे में काफिसरी बाते यहां पर चल रही है और समर्थ के पिता जी बहुत ध्यान से समर्थ को देख रहे हैं जहां पर समर्थ बहुत जाद सीरियस है काफिसरी टांग खीची गई है, काफिसरी बाते यहां पर हुई है और कभी कबार जो है सब लोगों के चहरे बहुत ही ज़दा अचानक ही हस पड़ते थे और कभी कबार बहुत ही ज़दा सीरियस हो जाते थे इन लोगों के चहरे और बस फिर क्या था कि समर्थ जो है सब conversation होने के बाद सबके साथ बात करवाने के बाद अपने रूम में दिल के मकान में अपने पिता जी को ले गए और वहीं पर सब लोग भी वहां से निकल लिये और जैसे ही अभी शेक को देखा मुनावर ने निकल पास में जाता है और कुछ बात करता है शायद उसको बहुती बेसबरी से अभी अपनी मम्मी का इंतिजार हो चुका है आप लोगों ने कभी नोटिस किया है कि जिसके मम्मी जिसके फैमिली होती है मतलब कि जो जादा फेमस होता है बाहर उसकी फैमिली को लास्ट में बुलाया जाता है और यह चीज जो है मुनावर को भी बता होगी और अब जो है लास्ट में बुलाया गया है सब की नजरे जो है अभिशेक की मम्मी के उपर अभिशेक की उपर है कि किस तरीके से जो है ये दोनों मिलेंगे अभिशेक का क्या reaction होगा और अभिशेक की वो सब चीज़े देखने के बाद उनकी मम्मी जो है hospital में भी admit हुई थी जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताय तो अब वो अपने बेटे को मिल के आखिरकार किस तरीके का उनका reaction निकलेगा क्योंकि बहुत ही ज़दा चीज़े जो है उनके बेटे ने सही है बहुत ज़दा रोया है तो कोई भी मा जो है ऐसे रोते हुए अपने बच्चे को नहीं देख सकती हाला कि इंतिजार कर रही ह तो मुनावर ने जो है गले लगा लिया है अभी शेक को कि कोई बात नि तेरी मम्बी भी बहुत जल्दा रही होगी उदास मत हो जा जल्दी आ रही होगी इसी के साथ में लेती हुए उनसासर नमस्का